दोस्तों सफल हुआ व्यक्ति ना तो वो किसी दूसरी दुनिया से आते हैं और ना तो उनके सरीड में 300 हड़िया होती हैं और ना तो उनके लिए दिन में 25 घंटे होते हैं और ना ही उनकी लाइब समस्याओं से फिरी होती है तो फिर ऐसा क्या है जो सफन लोग हमेशा करते हैं ऐसा क्या होता है उनकी आदतों में और विचारों में जो उन्हें दुनिया के अर्बों लोगों से अलग बनाता है दोस्तों मैं आपको बता दूँ सफन लोग को सुबह से ही जीतने का चसका लगा होता है और उनकी पहली दुश्मन होती है उनकी नीन सफन लोग देर सुबह तक नहीं सोते क्योंकि वो देर रात तक मोबाइल पर टाइम पास नहीं करते और वो मोबाइल पर इसलिए टाइम पास नहीं करते क्योंकि वो किसी भी बुरी आदत के गुलान नहीं है वो कभी भी हारते नहीं है उनको तो हारने में कोई विक्कत ही नहीं है लेकिन मेहनत करना छोड़ देने में बहुत विक्कत है उनकी संगत हमेशा अच्छी होती है किसी महार इंसान ने कहा है कि मुझे किसी बेक्त के चार दोस्तों से मिलाओ मैं उस बेक्त से बीना मिले उसके बारे रता दुआ यानि सफल लोगों को पॉस्टिव एरेजी में रहना बहुत अच्छा लगता है सफल लोग सीखने के लिए कोई भी लोका नहीं छोडते है अब सिखाने वाला चाहे कोई गरीब हो या कोई छोटा बच्चा ही क्यों नहीं हो वो पूरी उम्र सीखते रहते हैं और पढ़ते रहते हैं क्योंको पता है कि हर बुरी चीज कान वो खुद पर लेने से अच्छा है कि दूसरों के दिये गए सीख को अपने काम मिलो क्योंको इंसानियत के नियम सब के लिए एक होते हैं दर्द का मितलब दर्द होता है और हार का मितलब हार होता है इसलिए सफल लोग जीतने वालों के साथ साथ हारने वालों के रीजिन जानने में उतना ही इंट्रेस्ट लेते हैं सफल लोग उन कामों को अपनी लिस्ट में सबसे लास्ट में रखते हैं जिसे उनको अपना लक्ष प्राप्ट करने में कोई फाइदा नहीं होने वाला और इसी वज़ा से उनको जरूरी चीजों के लिए टाइम मिल जाता है आपको क्या लगता है कि किसी सफल और अमीर आदमी के लिए पैसा जादा किंती है उनके लिए समय पैसों से भी जादा महीन रखता है वो पैसों का लाज सहन कर सकते हैं लेकिन समय का बिल्कुल भी नहीं कर सकते लेकिन एक और चीज है जिनको वो समय और पैसों से भी उपर रखते हैं और वो है उनकी हेल्थ अगर वो स्वाथी नहीं रहेंगे तो कैसे इस दुनिया के super competition environment में किसी को पीछे पचार पाएंगे सफल लोग बिना सोच समझ कर और बिना प्लान किये बैल की तरह पसीना नहीं बाते हैं जब दुनिया को लगता है कि वो सांथ है या अराम कर रहे हैं तो उनको समय यही सोचने में निकल रहा होता है कि कैसे मैं अपने मंजिल को प्राप्त करूँ जो problems आ रहे हैं उसको मैं अपने रडीट से कैसे पचारूँ सफल लोग हमेशा अपने आपको खुद की मंजिल की तरह बढाते रहते हैं दुनिये तो तब जानती है जब वो किसी स्टार का या किसी देख पती का या किसी सफल इंसान का नाम सुनती है लेकिन उस नाम के पीछे उस बंदे की कितनी मेंट होती है कितनी दूनों की दोस्तों की पार्टीज की कुर्बानी होती है ये तो सिर्फ वो बंदा ही जान सकता है या उपर वाला जान सकता है हमारे लिए वो सिर्फ एक सफल इंसान का नाम होता है जब कि उस इंसान के लिए जो सफल हुआ उसका करो या मरो वाला संस होता है और वो मरने से पहले करने पसंद करते हैं और आखिर में एक ऐसा काम, एक ऐसी जिम्मेदारी जो अगर कोई भी अपने दिल में पाल ले तो उसको खुद को पता नहीं चलता कि कहां से ताकत मिल जाती है और खुद को खुद अपना नाम कमा लेता है और महान बन जाता है दोस्तों देश भत्ती का जज़बा देश को आगे ले जाने के जिम्मेदारी दुनियों में देश का नहीं रोसंग करने वाला सपना जो किसी भी देश के नागरिक को अपने खून में पलाजमा और ब्लड सेल से जादा रखना चाहिए तो दोस्तों वीडियो में बस आज के लिए इतना ही बिलते हैं अगले वीडियो के साथ जैहिन बन्दे मातरम